तो मैं आप लोगों को ऐसा नहीं बोलूँगा कि यह वीडियो देखने के बाद आपका headshot पहले से ज़्यादा लगेगा, आपको खुद ही रिजल्ट मिल जाएगा। बट ये बोल सकता हूँ कि आपका फायर बटन को लेकर जितना भी डाउट है वह सारा क्लियर हो जाएगा। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखो भाई लोग, पहले तो आपको फायर बटन को फर्स्ट एंड सेकंड लूट के नीचे रखना पड़ेगा, मैं जिस पोजीशन पर दिखाया उस पोजीशन पर, क्योंकि यह बेस्ट पोजीशन है फायर बटन का। और अगर आपका फ़ोन का रैम two G B, three G B and four G B है तो आपको फायर बटन को 40 से 45 के अंदर रखना है, और आप चाहो तो 40 रख सकते हो, क्योंकि मैं भी फायर बटन को 40 पर ही रखता हूं। और अगर आपका फ़ोन का रैम six G B, eight G B and twelve G B है तो आपको फायर बटन को 40 से 55 के अंदर रखना है, क्योंकि यह आपका फिंगर के लिए बेस्ट साइज है। तो I hope आप लोगों का फायर बटन को लेकर पूरा डाउट क्लियर हो गया है। तो आप लोग एक बार ट्राई करके देखना, हो सकता है कि आपका headshot पहले से ज़्यादा लगे। तो मिलते हैं किसी और टॉपिक पे।